ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूं। संत गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा विरचित Sri Ram Charit Manas उत्तरकांड से संबंधित विभिन्न पदों की व्याख्या की इस श्रृंखला में आज मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। अब प्रभु के जो राज्याभिषेक के साथ साथ वेद आकर गान किए और भगवान शंकर जी भी आगे आके वर मांग के गए हैं। अब आगे क्या हुआ अब हम देखेंगे। सुन खगपति यह कथा पावनी, त्रिविध ताप भव भय दावनी। महाराज कर शुभ अभिषेका, सुनत लहहि नर बिरति विवेका। जे सकाम नर सुनहि जे गावहि, सुख संपत्ति नाना विधि पावहि। सुर दुर्लभ सुख कर जग माही, अंत काल रघुपति पुर जाही। सुनहि विमुक्त बिरत अर विषयी, लाहि भगति गति संपत्ति नई। खगपति राम कथा मैं बरनी, स्वमति बिलास त्रास दुख हरनी। बिरति विवेक भगति दृढ़ करनी, मोह नदी कहाँ सुंदर तरनी। नित नव मंगल कौशलपुरी, हर्षति रहि लोग सब कुरी। नित नई प्रीति राम पद पंकज, सबके जिन्हि नमत शिव मुनि अज। मंगन बहु प्रकार पहिराए, द्विजन ही दान नाना विधि पाए। ब्रह्मानंद मगन कपि सबके प्रभु पद प्रीति। जात न जाने दिवस तिन्हि गए मास षट बीती। अब देखिए क्या हुआ, किस प्रकार अब काकभूषण जी किस प्रकार बता रहे हैं। सुन खगपति यह कथा पावनी, त्रिविध ताप भव भय धावनी। महाराज महाराज कर शुभ अभिषेका, सुनत लहहि नर बिरति विवेका। हे गरुड़ जी सुनिए, यह कथा सबको पवित्र करने वाली है। दैहिक, दैविक और भौतिक तीनों प्रकार के तापों का और जन्म मृत्यु के भय का नाश करने वाली है। महाराज श्री रामचंद्र जी के कल्याणमय राज्याभिषेक का चरित्र जो निष्काम भाव से सुनकर मनुष्य वैराग्य और ज्ञान प्राप्त करते हैं।
जे सकाम नर सुनहि जे गावहि, सुख संपत्ति नाना विधि पावहि। सुर दुर्लभ सुख कर जग माही, अंतकाल रघुपति पुर जाहि। और जो मनुष्य सकाम भाव से सुनते और जो गाते हैं वे अनेकों प्रकार के सुख और संपत्ति पाते हैं। हे वे जगत में देव दुर्लभ सुखों को भोग कर अंत काल में श्री रघुनाथ जी के परम धाम को जाते हैं। सुनहि विमुक्त बिरत अरु विषयी, लाहि भगति गति संपत्ति नहीं। खगपति राम कथा मह बरनी, स्वमति विलास त्रास दुख हरनी। देखिए, इससे जो जीवन मुक्त विरक्त और विषयी सुनते हैं वे क्रमशः भक्ति, मुक्ति और नवीन संपत्ति नित्य नए भोग पाते हैं। मतलब जो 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 चाहते हैं वो मिल जाता है। हे पक्षराज गरुड़ जी, मैंने अपनी बुद्धि की पहुंच के अनुसार राम कथा का मैंने वर्णन किया, जो जन्म मरण के भय और दुख को हरने वाली है। बिरति विवेक भगति दृढ़ करनी, मोह नदी कहाँ सुंदर तरनी। नित नव मंगल कौशलपुरी, हर्षति रहे लोग सब कुरी। यह वैराग्य, विवेक और भक्ति को दृढ़ करने वाली है। तथा मोह रूपी नदी पार करने के लिए यह एक सुंदर नाव है। अवधपुरी में नित्य नए मंगलोत्सव होते हैं, सभी वर्ग के लोग हर्षित रहते हैं। विनतई सॉरी नित्य नई प्रीति राम पद पंकज, सबके जिन्हि नमत शिव मुनि अज। मंगन बहु प्रकार पहिराए, द्विजन दान नाना विधि पाए। श्री राम जी के चरण कमलों में जिन्हें श्री शिव जी, मुनिगण और ब्रह्मा जी भी नमस्कार करते हैं। सबकी नित्य नवीन प्रीति है। भिक्षुकों को बहुत प्रकार के वस्त्राभूषण पहनाए गए और ब्राह्मणों के नाना प्रकार के दान पाए। ब्रह्मानंद मगन कपि सबके प्रभु पद प्रीति, जात न जाने दिवस तिन्ह गए मास षट बीती। वानर सब ब्रह्मानंद में मग्न है, प्रभु के चरणों में सबका प्रेम है। उन्होंने दिन जाते जाने ही नहीं। और देखिए बीत ऐसे बात की बात में ही छह महीने बीत गए। इसी का मैं संक्षेप में बताना चाहता हूँ। काकभूषण जी बता रहे हैं, हे गरुड़ जी सुनिए, यह कथा पवित्र मतलब श्रोताओं को पवित्र करने वाली है। दैहिक, दैविक और भौतिक तीनों प्रकारों के तापों का और जन्म मृत्यु के भय का, भव भय का नाश करने वाली है। महाराज प्रभु श्री रामचंद्र जी के कल्याणमय राज्याभिषेक का वर्णन अत्यंत भक्ति भाव से सुनकर मनुष्य वैराग्य और ज्ञान प्राप्त करते हैं। और जो मनुष्य किसी कामना से सुनते हैं और जो गाते हैं वे भांति भांति के सुख और संपत्ति पाते हैं। वे संसार में देवताओं को भी दुर्लभ सुखों को भोग कर अंतकाल में प्रभु श्री रघुनाथ जी के परम धाम अर्थात वैकुंठ को पहुंचते हैं। इस कथा को जो जीवन मुक्त, वैराग्यवान और विषयी सुनते हैं वे क्रमशः जीवन मुक्त है तो भक्ति, वैराग्यवान के लिए मुक्ति और विषयी वाले को नई संपत्ति उपलब्ध करते हैं। हे पक्षराज गरुड़ जी, मैंने अपनी बुद्धि के अनुसार राम कथा कही, जो जन्म मरण के भय और दुख को हरने वाली है। यह कथा वैराग्य, विवेक और भक्ति को सुदृढ़ करने वाली है तथा मोह नदी को पार करने के लिए एक सुंदर नौका है। अयोध्या में नित्य नूतन मंगलोत्सव होते हैं। सभी वर्गों के लोग प्रसन्न रहते हैं, <clears throat> जिन्हें श्री शिव जी, मुनिगण और ब्रह्मा जी भी नमस्कार करते हैं। श्री राम जी के उन चरण कमलों में सबकी नित्य नवीन प्रीति है। भिक्षुकों को भांति भांति के वस्त्राभूषण पहनाए गए और ब्राह्मणों ने नाना प्रकार के दान पाए। ब्रह्मानंद में वानर मग्न है। प्रभु के चरणों में उन सबका प्रेम है। उन्होंने यह भी ना जाना कि दिन कैसे बीत गए हैं। देखते देखते ही छः महीने गुजर गए। जय श्री राम।